न्यूज स्पॉंसर ड्वाइस, सुपर 35 कोचिंग इंस्टिटूट रीवा इनके पिता की सडग दुर घटना में मौत हो गई थी पिता की मौत से दुखी सुवेदार पुत्र ने एक ऐसा अभियान चलाया कि अब कोई पुत्र अपने पिता को सडग दुर घटना में नाख होए उसके लिए उन्होंने हेलमेट अभियान चला दिया दरसल आज उनके पिता की पुन्नेती थी जिस अवसर पर अखिलेश कुस्वाहा ने नैशनल हाईवे पहुँचकर लोगों को हेलमेट अवितरित करते हुए उन्हें जागरोग किया आई आपको दिखाते हैं इस दौराल लोगों ने क्या कहा और सुविदार अखिलेश कुस्वाहा ने लोगों से क्या पिल की है बिरो रपोर्ट विराक्ट टुपोर नियोज के लिए क्या सुरच्छा करेंगा एक्सेंट होगा घिरों के तो यह आपका सर बचाएगा ठीक बचाएगा जिंदर आओगे घरवाले देखते रहेंगे चली रहें लगा के रहा हुँआ कि यह करना है कि हमेशा लगा के रखा हुँआ हमसे कभी मुलाकात हो हमेट लगा हु कि अब आदे रहा हुआ है कि अब चल्ड़ करो अब तो यहां पर मैं आपने इस तर पर कुछ लोगों को जरूरत मन लोगों को हिल्मेट दे रहा हुँ पिछले 2010 में मेरे पापा जी का एक्सेंट से देहांत हुआ था जिसमें हेल्मेट ना होनी की वेज़से उनके सर में काफी चोट आई थी और उनकी डेथ हुई थी से मैं लगातार यो कोशिस करता हुँ किसिंदेट केहल्ज सर की चोट की बिशेस ना हो मेरी जो छोटी कोशिस ayya उसके तार्ण में मैं लोगों को हिलमेट दे रहा हुए मैंने जो जरूरतमन मीन ने खक भիण कर तो ताल्यहुरा उनको यह भा it कि बिल्कुल हाइवे में तो जरूरी है ही जहां तक हम घर से मोटर साइकल लेकर निकलते हैं तब तो हमें बिल्कुल जरूरी जहां भी हमें जाना है हैं में निकलना ही नहीं चाहिए क्योंकि सरकी छोट बचाता है और सर अगर सेफ है तो सभी शेफ है और घर में मां इंतिजार कर रही है यह सब को सोच कि हमेट लगाना चाहिए पिछले साल हमने 20-25 हेलमेट बाटे थे, इस साल भी यही हमारा टार्गेट है, हर प्रतिवार्स हमारे पिता जी की पुन्न थिती पर मैं हेलमेट वितरन करता हूँ अभी लगभग 4-5 मैं दे चुगा हूँ, अभी और बाटूँगा